आज के दिन की उक्ति हरि नाम की महिमा पर इस प्रकार से है। हे पुत्र, पाप रूपी प्रज्वलित अग्नि के भय से न से भय ना करो। श्री कृष्ण के नाम रूपी मेघों के जल से बूंदों की बूंद एक्सक्यूज मी पाप रूपी प्रज्वलित अग्नि से भय ना करो। श्री कृष्ण के नाम रूपी मेघों के जल की बूंदों से उसे सींच कर बुझा दिया जाता है। Wow, that's wonderful. तो पाप रूपी अग्नि, ना सिर्फ पाप रूपी अग्नि बल्कि पाप करने की इच्छा रूपी अग्नि, उसको भी मिटाने की शक्ति है किसके अंदर? भगवान के नाम के अंदर। तो बड़ा सुंदर एनालॉजी आ रही है, जैसे कि अगर आग लगी होती है और वहाँ बारिश हो जाए, मेघों से बारिश हो जाए, तो क्या होता है, फिर आग बुझ जाती है। पर मेघों का सारा पानी इस्तेमाल नहीं करना पड़ता, मेघों की थोड़ी बूंदें पड़ती हैं, आग बुझ जाती है। इस प्रकार से ऐसे नहीं हमें बहुत कृष्ण का नाम हमें लेना पड़ेगा अपने पाप मिटाने के लिए। कृष्ण का नामों की कुछ बौछार, that's it, उसी से ही पाप नष्ट हो जाएंगे। उसके बाद तो फिर वहाँ खेत खलियान होंगे, वहाँ पर उपजाऊ हो गया, वहाँ पर आपके भक्ति लता बीज को पोषण मिलेगा, वो अंकुरित होगा, बड़ा होगा, कृष्ण प्रेम का फल आएगा, सब होगा उस कृष्ण नाम की बारिश से। जैसे कहीं अगर बारिश, कहीं कहीं अगर आग लगी होती है तो वहाँ फायर ब्रिगेड वाले आते हैं और वो और वो आग को बुझा देते हैं। तो फायर ब्रिगेड वाला कौन है जिसने कि ये, जो कि फायर ब्रिगेड की पूरी टंकी लेकर के आया और उसने पाप की जो आग लगी हुई थी सबके दिलों में बुझा दी। कौन है वो फायर ब्रिगेड वाला, कौन है? श्रील prabhupad की जय। तो श्रील prabhupad जी वो फायर ब्रिगेड वाले हैं। यस, वो अपने साथ वो होस पाइप पूरा लेकर के आए हैं कृष्ण के नाम का, और हम सबके हृदय में वो जो पाप की अग्नि है उसको बुझाने के लिए आए हैं। तो इसलिए बिना prabhupad जी की कृपा के जीवन सिद्धि असंभव है। इसलिए एक और बड़ा सुंदर गुणगान है भक्तों के लिए, राइट। जो मेरे भक्तों का दर्शन करके कहीं मृत्यु को पाप प्राप्त होता है, वह मनुष्य मेरा स्मरण किए बिना भी मोक्ष प्राप्त कर सकता है। मतलब अगर आपके सामने कृष्ण का भक्त है, मरते वक्त भगवान नहीं है और भगवान का स्मरण भी नहीं है, even then one can become perfect just by seeing a devotee of the Lord, like that. But yes, लेकिन prabhupad जी की कृपा से हमको ये कृपा प्राप्त हुई है, ये वर्षा की बूंदें प्राप्त हुई हैं हरि नाम की, कि पाप की अग्नि भी और पाप करने की इच्छा की अग्नि भी दोनों शांत हो जाएंगी। हरि नाम प्रभु की जय, श्रील prabhupad की।